नमस्कार श्रद्धालुओं, स्वागत है आपका हमारे channel lion the spiritual secret में। मैं साध्वी करुणा आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ बासी रोटी को फेंकने से पहले कौन सा उपाय करें जिससे सब कष्ट दूर होंगे और सभी आपकी बात मानेंगे। श्रद्धालुओं, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। तो श्रद्धालुओं, आइए वीडियो शुरू करते हैं। क्या आप जानते हैं कि बासी रोटी फेंकने से पहले कौन सा उपाय करने से आपके सभी कष्ट दूर होंगे और हर कोई आपकी बात मानेगा? नहीं तो चलिए जानते हैं इस बारे में। ज्योतिष शास्त्र में कई ऐसे उपाय बताए गए हैं जो हमारे ग्रहों को शांत करते हैं, हमारी kundli के दोष को नष्ट करते हैं। ऐसा ही एक उपाय मैं आपको आज यहाँ बताने वाली हूँ, जो शायद आपको सुनने में अजीब लगे, लेकिन इससे इसके चमत्कारी फ़ायदे देखकर आप हैरान रह जाएंगे। अन्न को हर घर में बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है और इसे भी एक प्रकार के bhagwaan का दर्जा दिया गया है। रोटी, कपड़ा, मकान यह मनुष्य की मुख्य ज़रूरतें होती हैं और इसके लिए व्यक्ति कमाता है, काम करता है। और आज के समय में कई अन्य चीज़ें भी व्यक्ति की ज़रूरतों में शामिल हैं, जैसे car, mobile, laptop, मतलब लक्ज़री जीवन व्यक्ति जीना चाहता है और इसके लिए व्यक्ति कई प्रकार से काम करता है। लेकिन अगर कोशिश करने के बाद, कड़ी मेहनत करने के बाद कोई काम नहीं बनता, हर काम में वह विफल हो जाता है, तो वह व्यक्ति निराशा की तरफ बढ़ने लगता है, वह नकारात्मक सोचने लगता है। और ऐसे में मनुष्य दो रास्तों पर जा सकता है, या तो अंधविश्वास या फिर ज्योतिष शास्त्र। सही ज्योतिष की राह चुनने पर उसे पता चलता है कि कहाँ और क्यों परेशानी आ रही है और इसे सॉल्व करने का तरीका क्या है, उसके बारे में वह सोचने लगता है और उसे उसके बारे में जानकारी मिलती है। उसे पता लगता है कि उसके साथ आखिर ऐसा क्यों हो रहा था। ज्योतिष शास्त्र में कई छोटी-छोटी चीज़ें कई बड़े-बड़े दोष को जीवन से मुक्त करती हैं। जैसे गाय को रोटी देना, इससे पितृदोष नष्ट होता है। पितरों को प्रसन्न करने के लिए अमावस्या के दिन चावल की खीर में रोटी डालकर घर की छत पर रखना चाहिए और कौए को खिलाना चाहिए। इस उपाय से पितृ प्रसन्न होते हैं। विष्णु पुराण के बारहवें अध्याय में बताया गया है कि अगर आपको कोई भूखा व्यक्ति दिखे तो आप उसको भोजन अवश्य कराएं, जिससे आपको कभी धन की समस्या नहीं होगी। रोटी सिर्फ भूख मिटाने का कार्य नहीं करती, बल्कि हमारे सोए हुए भाग्य को भी जगाती है। शनि, राहु, केतु को पाप ग्रह की श्रेणी में रखा जाता है।
और जिसकी kundli में ये नकारात्मक प्रभाव डालते हैं, वह व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा परेशान रहता है। इन ग्रहों को अगर आप आपके पक्ष में करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कुछ उपाय करना होंगे। यह बहुत ही आसान सा उपाय है जो मैं यहाँ आपको बताने जा रही हूँ। इसको ध्यानपूर्वक सुनिएगा। रात की रोटी लीजिए या बासी रोटी लीजिए, उसमें सरसों का तेल लगाइए। ऐसा आपको शनिवार के दिन या अमावस्या के दिन करना है और उस रोटी को आपको काले कुत्ते को खिलाना है। अगर आप रोज़ खिला सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं तो आपको अमावस्या और शनिवार के दिन इस उपाय को ज़रूर करना है। कई बार ऐसा होता है कि काला कुत्ता हमें नहीं मिलता, तो आप किसी भी रंग के कुत्ते को यह रोटी खिला सकते हैं। दूसरी बात यह है कि कुत्ता कई बार आपके हाथ से रोटी नहीं खाता। जब इस प्रकार के दोष होते हैं, kundli में राहु केतु शनि की साढ़े साती चल रही होती है या यह बहुत ही उग्र रूप में होते हैं, तो भी ऐसा होता है कि कुत्ता आपके हाथ से रोटी नहीं खाता, वो सूंघता है और आगे चला जाता है। लेकिन आप यह कार्य करते रहिए, यह उपाय करते रहिए, एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा जब कुत्ता आपके हाथ से रोटी खा ले। इससे आपके सभी कष्ट दूर होंगे, नकारात्मक शक्ति आपसे दूर रहेगी और आप संपन्न होंगे। नज़र दोष में भी यह कार्य करता है। तो इस आसान के आसान से उपाय को करके देखिए। यह बासी रोटी का उपाय है, आप चाहें तो ताज़ी रोटी से भी यह कर सकते हैं। मुझे आशा है कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को लाइक करें, वीडियो पर कमेंट करें। धन्यवाद।